Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए जो आपका यहाँ पर RRC GROUP D है और इसमें हम बात करें यहाँ पर आपकी HUBLI ZONE की, तो HUBLI ZONE की बात करें तो यहाँ पर जो आपका देखिए थर्ड पैनल आया और थर्ड पैनल के बाद देखें तो यहाँ पर जो अब आपकी सीटें हैं वो देखिए कितनी बची, यानी कि जो कैंडिडेट यहाँ पे सेकंड डीवी के लिए वेट कर रहे हैं तो उनके लिए यहाँ पर अभी भी कितनी सीटें जो है वो वीकेंड है। और इसके बाद देखें तो आपका यहाँ पर जितने ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे पीटी क्वालिफाई है लेकिन वो यहाँ पर सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं, लेकिन अभी भी देखिए यहाँ पर आपका थर्ड पैनल जारी हुआ, उसके बाद आपका यहाँ पे फोर्थ पैनल है, फिर इसके बाद यहाँ पे फिफ्थ पैनल जो है वो भी जारी किया जाएगा। यानी कि अभी जो पैनल है वो देखने को मिलेंगे, इसके बाद आगे यहाँ पर आपको सेकेंड डीवी जो है वो देखने को मिलेगी। तो बात करें यहाँ पर पहले आपकी देखिए टोटल वैकेंसी की, तो टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर जो आपकी टोटल वैकेंसी देखी है सात हज़ार एक सौ सड़सठ आपकी टोटल वैकेंसी है। उसके बाद देखिए पीईटी पास कैंडिडेट जो है वो आपके देखिए यहाँ पर पीईटी पास जो कैंडिडेट थे वो आपके चौदह हज़ार छः सौ सोलह कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर पीईटी पास हैं। फर्स्ट डीवी की बात करें तो इकहत्तर सौ कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पे फर्स्ट डीवी के लिए सिलेक्ट किए गए थे, लेकिन फर्स्ट पैनल की बात करें तो आपका देखिए दस हज़ार यहाँ पे दस सौ सत्तर कैंडिडेट जो हैं उनका यहाँ पर फर्स्ट पैनल जो है वो जारी किया गया था। सेकंड पैनल की बात करें तो पाँच हज़ार एक सौ बावन यानी कि सबसे बड़ा पैनल जो है वो आपका यहाँ पर सेकंड पैनल देखने को मिला था। पाँच हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट का यहाँ पर सेकेंड पैनल जारी किया गया। इसके बाद अगर देखें थर्ड पैनल, तो थर्ड पैनल की बात करें जो अभी यहाँ पर आपका जारी किया गया तो 105 कैंडिडेट के लिए यहाँ पर थर्ड पैनल जो है वो जारी किया गया है। टोटल अगर बात करें यहाँ पर जो पैनल में आपका अभी तक जारी किया जा चुका है तो टोटल यहाँ पर देखिए तो आपका छः हज़ार तीन सौ सत्ताईस यहाँ पर टोटल जो पैनल है वो अभी तक कैंडिडेट का सिलेक्शन उसमें देखने को मिला है। और इसके बाद अगर यहाँ पर अब देखें तो अब जो आपकी सीटें यानी कि इसमें भी आपका देखिए 840 यहाँ पर सीटें हैं जिसमें कैंडिडेट आपके देखिए फोर्थ पैनल में अभी सिलेक्ट होंगे, फिफ्थ पैनल में उसके बाद यहाँ पर आपकी जो सेकंड डीवी है वो जारी की जाएगी। लेकिन इसमें अगर देखें तो यहाँ पर जो मेडिकल आपके कैंडिडेट थे जो मेडिकल अनफिट हो गए थे, तो मेडिकल अनफिट कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर आपके लगभग 117 कैंडिडेट जो है वो आपके मेडिकल अनफिट है। लेकिन उसके बाद मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो बी टू आपका है, उसके बाद सी वन जो है वो यहाँ पर मेडिकल आपका स्टैंडर्ड है। इसमें अगर देखें तो 344 यानी कि सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट है वो आपके मेडिकल स्टैंडर्ड की वजह से यहाँ पर बाहर हो गए। और इसके बाद यहाँ पर मेडिकल एब्सेंट या आपका रिजेक्ट की बात करें तो यहाँ पर आपके टोटल उन 29 कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर आपके रिजेक्ट हो गए, यानी कि इतने कैंडिडेट यहाँ पे बाहर होने के बाद जो आपकी सेकंड डीवी है उसमें ज़्यादा चांस बन गए। ये सीट आपकी देखिए यहाँ पे बिल्कुल कंफर्म है कितनी सीट पे यहाँ पर आपको सेकंड डीवी जो है वो देखने को मिलेगी। इसके बाद आगे देखो तो यहाँ पर देखिए आपका जो कैंडिडेट थे जिन्हें यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपको पीईटी के बाद यहाँ पर डीवी के लिए सिलेक्ट किया गया, यानी कि जनरल की बात करें तो दो सौ छाछठ कैंडिडेट यहाँ पर आपके सिलेक्ट किए गए हैं फर्स्ट डीवी में। और ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो तीन हज़ार पाँच सौ।
यानी कि सबसे ज़्यादा जो ओबीसी के कैंडिडेट थे वो यहाँ पर पीईटी वाले उनको यहाँ पर सिलेक्ट किया गया था। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के 903 कैंडिडेट थे और एससी में देखिए तो ग्यारह हैं। एसटी की बात करें 532 कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर देखिए सिलेक्ट किए गए थे आपके डीवी के लिए। इसके बाद देखिए तो आपका यहाँ पर अब जो कैंडिडेट वे, वेट कर रहे हैं सेकेंड डीवी के लिए वो पीईटी पास जो कैटेगरी वाइज कैंडिडेट है तो 318 कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर आपके जनरल कैटेगरी के हैं। ओबीसी की बात करें तो यहाँ पर चार हज़ार पाँच सौ इकसठ कैंडिडेट आपके ओनली यहाँ पर ओबीसी के ही हैं। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो दस सौ इकतीस कैंडिडेट यहाँ पर आपके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं और एससी कैटेगरी की बात करें तो पंद्रह सौ पचास कैंडिडेट यहाँ पर जो है वो आपका एससी कैटेगरी का है। और इसमें अगर देखें तो सात सौ तिरासी कैंडिडेट जो हैं वो आपके एसटी कैटेगरी, यानी कि काफ़ी कैंडिडेट जो हैं वो आपके यहाँ पर सेकंड डीवी के लिए वेट कर रहे हैं, जिनका अभी यहाँ पर सेकंड डीवी आना है और लेकिन पूरे जितने भी कैंडिडेट है सबका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा। और इसी वजह से काफ़ी जो कटाव है वो तो यहाँ पर डिस्करेज होगा, लेकिन इतना भी नहीं जिससे सभी यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट हैं उनका सिलेक्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर हम बात करें यहाँ पर आपकी सीट की तो टोटल आपकी आठ सौ चालीस है, जिसमें यहाँ पर आपका सेकेंड पैनल के बाद थर्ड पैनल यहाँ तक जारी हो गया, लेकिन इसके बाद फोर्थ फाइव पैनल जो है वो भी जारी होगी, लेकिन फिर भी देखें तो सिक्स हंड्रेड प्लस जो है वो आपके यहाँ पर सेकेंड डीवी में देखने को मिलेगा। फिर देखिए कटाफ की बात करें तो कटाफ जो यहाँ पर पीईटी के लिए और इसके बाद आपका डीवी के लिए जो जारी की गई थी, तो ये आपका यहाँ पर पीईटी का कट ऑफ है। इसके बाद यहाँ पर डीवी में जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे उनका कट ऑफ यहाँ पर जारी किया गया था। तो इसमें पहले देखिए तो पीईटी का कट ऑफ देखिए आपका 66.32 यहाँ पर जनरल था और डीवी की बात करें 72.05 यहाँ पे कट ऑफ था। इसमें देखिए तो यहाँ पे 5 पॉइंट आपका 73 मार्क्स जो है वो यहाँ पर इनकरेज किया गया था। और इसके बाद ओबीसी की बात करें 60.26 यहाँ पे आपका कट ऑफ था पीईटी का और डीवी की बात करें 68.18 इसमें देखिए तो यहाँ पर 7.9 फोर मार्क्स जो है वो आपका यहाँ पर इंकरेज किया गया था। फिर आता है आपका एससी कैटेगरी और एससी की बात करें 52.51 यहाँ पर आपका पीईटी का था, लेकिन वहीं अगर हम देखें आपका डीवी का कट ऑफ तो लगभग 60.93 यहाँ पर आपका देखिए कट ऑफ आया था, यानी कि एससी कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट थे इनका कट ऑफ यहाँ पर 8.42 यहाँ पर आपका पीईटी के बाद फाइनली डीवी का कटाफ देखने को मिला था। एसटी की बात करें 48.67 है, डीवी का कटाफ आपके गया था 57.50 और यहाँ पे देखिए तो भी आपका देखिए 8.5 83 मार्क्स जो है वो यहाँ पर आपका इनकरेज किया गया है। इसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में कटाफ जो है वो आपका पीईटी का था 50.08 इसमें देखिए तो यहाँ पे जो आपका कटाफ फाइनली डीवी के लिए गया था वो आपका 61.58 है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो आपका इंक्रीज हुआ है वो 11 पॉइंट यहाँ पर फाइव ज़ीरो है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ है वो आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में ही सबसे ज़्यादा बढ़ाया गया और उसके बाद आपका यहाँ पर सबसे कम जो है वो जनरल कैटेगरी। लेकिन अब जो यहाँ पर सेकेंड डीवी का कट ऑफ जारी किया जाएगा उसमें यहाँ पर जो कट ऑफ है वो आपका देखिए जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट का यहाँ पर डिस्करेज होगा और इसके बाद आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी सबसे कम जो कट ऑफ है वो आपका यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी में ही कम किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कैंडिडेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन पीईटी पास और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर डीवी फाइनली उनका सेलेक्ट होने की तो वो भी कैंडिडेट जो है वो सबसे ज़्यादा आपके ओबीसी कैटेगरी के हैं। तो इसमें अगर देखिए तो यहाँ पे जो आपका कट ऑफ देखिए डिस्करेज किया जाएगा। तो जनरल की बात करें तो जनरल में यहाँ पर आपका देखिए टू प्लस मार्क्स तक जो है वो यहाँ पर कम किया जाएगा, यानी कि अगर देखें तो यहाँ पर सेवेंटी वन सेवेंटी से सेवेंटी वन के बीच में आपका देखिए कट ऑफ बनना है तो बिल्कुल चांस रहेगा यहाँ पर आपके सिलेक्शन होने का। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे आपका देखिए बनना 68, यानी कि 67 आपके इससे ज़्यादा यहाँ पर बनना और 68 के बीच में बनना तो आपका यहाँ पे चांस रहेगा ज़्यादा सिलेक्शन होने का। एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी में यहाँ पर आपका देखिए कट ऑफ बनना है वन से लेकर 1.5 मार्क्स के बीच में, तो आपका यहाँ पर ज़्यादा ही चांस रहेगा सिलेक्शन होने का। और एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर आपका कट ऑफ बनना है 56 से लेकर 57 के बीच में, तो आपका यहाँ पर चांस पूरा रहेगा यहाँ पे आपका फाइनली डीवी में सेलेक्ट होने के लिए। लेकिन वहीं अगर हम बात करें आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, तो ईडब्ल्यूएस में देखें तो यहाँ पर भी आपका देखिए 61 यहाँ पर फाइव पॉइंट आपका फाइव एट गया था, जिसमें अगर हम देखें तो आपका बनना यहाँ पर सिक्सटी प्लस, तो आपका यहाँ पर चांस रहेगा सिलेक्शन होने का। प्लस टू भी देखिए यहाँ पर आपका जो मार्क्स है वो कम किया जा सकता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, क्योंकि यहाँ पर चांस जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इतना देखिए यहाँ पर आपका कटाव बनना है। सेकेंड डीवी जो है इसमें यहाँ पर बिल्कुल चांस रहेगा जो कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी क्वालिफाई और फर्स्ट डीवी में उनका सिलेक्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिला था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सेकंड डीवी का वेट कर रहे हैं उनका कटाव जो है वो कैटेगरी वाइज कितना था जिससे उनका सिलेक्शन फर्स्ट डीवी में देखने को नहीं मिला था।